नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज हम आपके लिए बहुत ही जबरदस्त वीडियो लेकर आए हैं। सुबह उठते ही कर लें ये तीन काम, जिंदगी भर पैसों में खेलोगे। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सुबह उठते ही आपको ऐसे कौन से वे तीन काम हैं जो जरूर करने चाहिए ताकि आपकी धन संबंधी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो सके, वे धन संबंधी सभी समस्याओं से आपको छुटकारा मिल सके। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। दोस्तों, आज की ये उपाय कोई भिन्न नहीं है, बल्कि हमने अपनी अलग-अलग वीडियोस में ये इन उपायों को अलग-अलग कई बार बताया है। वे कुछ व्यक्तियों ने इन पर ध्यान दिया, वे इस उपाय को किया है। कुछ लोगों के जीवन में इससे तरक्की देखने को मिली है। एक व्यक्ति ने हमें कमेंट किया कि आपके इस उपाय को करने से मेरी नौकरी जिसके लिए मैं भटक रहा था वह लग चुकी है। वे एक व्यक्ति ने कहा कि वह अपने खुद के पैसों से नई बाइक लेना चाहता था, जो कि उसका सपना पूर्ण हो चुका है। तो दोस्तों, इन उपायों में बहुत ही ताकत होती है। ये दिखने में और सुनने में बहुत छोटे लगते हैं, लेकिन अगर आप इन्हें पूर्ण श्रद्धा व विश्वास के साथ करते हैं तो इनका चमत्कार आपको देखने को अवश्य ही मिलता है। तो क्या है वे छोटे-छोटे तीन काम जो आपको सुबह उठते ही अवश्य करने चाहिए? इसके लिए बस आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें और कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली अवश्य लिखें। दोस्तों, अक्सर लोग वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं, ताकि इससे उन्हें अधूरी जानकारी मिलती है और अधूरी जानकारी से किया गया कोई भी उपाय अपना असर नहीं दिखाता है। साथ ही अगर आपके अंदर कोई भी विश्वास की कमी है, अगर आप सोचते हैं कि हमें विश्वास नहीं है, बस एक बार करने के लिए करके देख लेते हैं, हुआ असर तो ठीक, वरना कोई बात नहीं, इस प्रकार से भी आपको फल की प्राप्ति नहीं होती है। आप पूर्ण विश्वास भगवान पर रखें और कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली लिखें और साथ ही साथ इन उपायों को पूर्ण श्रद्धा व विश्वास के साथ करें, आपको इनका परिणाम अवश्य देखने को मिलेगा। दोस्तों, कभी-कभी हमारी कुंडली के ग्रह नक्षत्र ही हमें तकलीफ देते हैं, जिसकी वजह से हमें अपने जीवन में असफलताओं का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, आपको अपने ग्रह नक्षत्रों को सही स्थिति में रखना जरूरी है ताकि ये आपको शुभ परिणाम दे सकें। दोस्तों, कई बार लोग कहते हैं कि ग्रह नक्षत्र हमारा क्या बिगाड़ लेंगे। दोस्तों, कभी कोई भगवान अवतरित नहीं होते हैं आपका कुछ बिगाड़ने के लिए। ये ग्रह नक्षत्र ही हैं जो आपकी कुंडली में आपका सब कुछ बिगाड़ते हैं। इसलिए कभी भी घमंड ना करें बल्कि जब भी कभी आपकी कुंडली में कोई ग्रह नक्षत्र आपको अशुभ फल दे तो उसके लिए उसका उपाय करें, वह शांत करें। दोस्तों, सबसे पहला काम आपको सुबह उठते ही अपनी हथेली के दर्शन अवश्य करने हैं और हो सके तो आप इनके लिए मंत्र का उच्चारण भी अवश्य करें। कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले तु गोविंदा, प्रभाते कर दर्शनम। दोस्तों, दूसरा कार्य जो आपको करना है, अपने कदम धरती पर रखने से पहले अपने हाथों से धरती माँ को एक बार स्पर्श करके नमन अवश्य करें और उसके बाद आप अपने दिन भर की दिनचर्या को परिणाम दें। स्नान आदि करके निर्मित हो जाएं, घर की पूजा पाठ इत्यादि करें। दोस्तों, यह तो हुए दो काम। तीसरा जो काम है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आपको इस आगे इस वीडियो को अवश्य ही देखना चाहिए। दोस्तों, आप सुबह सुबह एक ऐसे स्थान पर अवश्य जाया करें जहां पर आपको गाय का विचरण करते हुए गाय अवश्य मिल जाए। हो सके तो आप उन्हें कुछ खाने की वस्तु भी अवश्य दें। और अगर आप ऐसी गाय के दर्शन करते हैं जो कि बैठी हुई हो और आप उसे कुछ खाने के लिए भी देते हैं तो इससे उत्तम तो और कुछ हो ही नहीं सकता। दोस्तों, इसके साथ ही हम आपको एक बात और भी बताना चाहते हैं कि सुबह उठते ही आपको अपने घर के मुख्य दरवाजे पर, उसकी चौखट पर साफ जल अवश्य डालना चाहिए। इससे आपके घर में कोई भी नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करती है, केवल सकारात्मकता ही आपके घर में रहती है। दोस्तों, बस इतना सा कार्य करने से ही आपको अपने हर एक काम में सफलता मिलने लगेगी। बहुत ही शीघ्र आपकी किस्मत का ताला खुल जाएगा। बस इन छोटे-छोटे से उपायों से ही आपको हर काम में बहुत ही जल्द सफलता मिलने लगेगी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंगबली।